राजकोट मां पेडक रोड पर बे राउंड खानगी फारिंग नी गटना बनी छे आ विस्तार मां आवेल कुरियर ओफिस मां रिनोवेशन चालतो हवा थी कच्रो फेंकवानी बावते धरसब्य अर्विंद रयाणी ना भाई सुरेश रयानी सहितना शक्सोय बबाल करी हती बबाल मां पाई पने धोका वड़े हुमलो करता एक व्यक्तिने इजा थता सारवार मांटे खसेडाया छे आ समगर मामले क्राइम ब्रांच अने बी डिविजन पोलिसे सिसी टीवी फुटे चकास्वानी तजवीज हाद दरी छे तो खानगी फाइरिंग नी आग घटना बनी छे राजकोट ना पेड़क रोड पर राजकोट मां बे राउंड खानगी फाइरिंग नी आग घटना बनी छे आट दोश्वेक्ति इलोकोट यामारी ओफिस आई वाता हुमलोकरवावटे अमें बार्सी आई वात या इलोकोट उपजी कचरो कोने शुकाम नत क्या नाकोचे वोकाइक बाबत अब बाबत अब आधी वो बार्सी याव इलोकोट यामारी उपर हुमलोच चालू करी ती मने धिका पाट उमार लाकरी वाडे नाव बदो अलग अलग वात शुमाईरो पछी इलोकोटे मारी फाइरिंग कई रुजे इलोकोट वाट थी दस वेक्ति अती नाम्ति मने बहुजाजो परिचय नहीं परन हुए माथी त्रान वेक्ति नाम्ति मने मतलब सांभल वामाई वाचे नजरी थी मने अबले सूरेश पाइ रहानी करी ने छे यह ता एक भुपत पाइ भरवार करी नेको घथा अन्ने एक हतो कोई साहिलेश करी नेको घथा आलोको तिया अवास्ति आलोको एक बिजानरी तो बोला हुथी ता समगर घटना विशे वादचीत करवा मांटे राजकोट थी रक्षित आपनी साथे जोड़ाया छे जी रक्षित राजकोट नी वादकरवा मां आवे तो काई दोने विवस्तानी स्थिती खुबच गथड़ी रही छे खुबज नजेवी बाबत, कच्रो फेकवाजेवी बाबत मा आफ फाइरिंग नी घटना बनी छे, शू स्तिती छे अनेशू कारे भाही जाली रेचे इस्तान, युद्य में हमसे जीता है क्या? तो पेड़ फेकवाजेवी बाबत मा आफ फाइरिंग नी घटना बनी घटना बनी घटना बनी जाती आजू बाजू ना खेवा मुझब के हवामा बे फाइरिंग करया छे एवी इकटना सामे आवी चे अने हाल पोलीस द्वारा आजू बाजू ना जे अपीस होने चे त्यांती CCTV फूटेज ने हूँ लाई अजू बाजू पे हाल में इंआ शिविल अस्पिटल खाते जी एवी इज कर अगरस्त मा अमोडा भागिया एक मूड माळ भागियो गया तो एनी फरियाद लेवानी तजवीत चालूचे प्रदी बईपन जानता नेता के कौन अता तो पस्त जीरत पीजा जाना हुद तेरी तेरी सवप्रथम चेते तेमनी सारवा करवानी कारवाय चालूँशे तेरी बाद जे बीडिविजन पोली स्टेशन विस्तार चेके तेहां गड़ फरियाड नोंद्वानी कारेवाई करवाय चे पोलीस द्वारा आतियारे निवेदन लेवाय चे तेरी बाद जे घटना स्थर्चे तेना आसपास ना तमाम जे सिसीटी फूट अचे ते पन चेक कर जे रक्षित आभार समगर जानकर याप